नमस्कार, आप देख रहे हैं SARNindia, मैं हूं बलराम। ब्रिक्स सम्मेलन में चीन भारतीय सीमा को लेकर शांति का ज्ञान दे रहा था। जिस मीटिंग में यह ज्ञान दिया जा रहा था वो मीटिंग pm_modi के अनुरोध पर किया जा रहा था। पूरी बात समझिए, आपका दिमाग गर्म होने वाला है। चीन ने शनिवार को एक नया नक्शा जारी किया है। इसे स्टैंडर्ड मैप का नाम दिया गया है। इस नक्शे में उन्होंने अरुणाचल प्रदेश, अक्साई चीन को एक बार फिर चीन का हिस्सा बताया है और इसमें चीन सागर, ताइवान को भी चीन का हिस्सा बताया है। चाइना के अंग्रेजी में छपने वाले अखबार ग्लोबल टाइम्स ने इसे ट्विटर पर साझा किया है। चीन के इस नक्शे पर बीजेपी नेता subarmanyam_swami ने क्या कहा है, सुनिए आप। subarmanyam_swami ने कहा है, modi से कहिए कि अगर वो भारत माता की किसी मजबूरी की वजह से रक्षा नहीं कर सकते तो कम से कम पद छोड़िए और मार्गदर्शक मंडल में जाइए और बैठ जाइए। झूठ से हिंदुस्तान की रक्षा नहीं की जा सकती है। भारत एक और नेहरू नहीं झेल पाएगा। यह नक्शा उस समय आया है जब हमारे देश के प्रधानमंत्री shi_jinping से दक्षिण अफ्रीका में ब्रिक्स सम्मेलन में मिलकर आ रहे हैं। इससे पहले चीन ने अरुणाचल प्रदेश के ग्यारह जगहों के नाम बदलने पर मंजूरी दिया था। चीन अरुणाचल प्रदेश में नब्बे हजार वर्ग किलोमीटर क्षेत्रों पर दावा दे रहा है, जबकि भारत की अड़तीस हजार स्क्वायर किलोमीटर जमीन उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में चीन ने अवैध रूप से कब्जा कर लिया है। ये सब सुनने के बाद आपको क्या महसूस हो रहा है, आप हमें जरूर बताइएगा। आपको मैं बता दूं, चीन के साथ हमारा एक लंबा बॉर्डर साझा होता है, जहां पर अक्साई चीन का इलाका और अरुणाचल प्रदेश का इलाका और दूसरी तरफ उत्तराखंड का इलाका, ये तीन तरफ चीन के बॉर्डर हमारे देश से सटे हुए हैं और इन तीनों में अरुणाचल और अक्साई को लेकर विवाद शुरू हो चुका है। बीते दिनों रिपोर्ट आई थी कि उत्तराखंड में भी उन्होंने नाम बदलने की कोशिश करी थी और उत्तराखंड में भी अपना दावा पेश कर रहा है। चीन की इस विस्तारवादी नीति को आप किस तरफ से देखते हैं, जबकि ब्रिक्स सम्मेलन में modi से बात करते हुए उन्होंने कहा था हमें शांति और सीमा समझौता को ध्यान में रखना चाहिए। आप इस नीति को किस तरीके से समझते हैं, जरूर बताइएगा। धन्यवाद।